हेलो दिये स्टूडेंट वेल्कम तू आर चैनल अकाउंटेंसी लर्नी मेड इजी बेटा इस इस अनदर वीडियो आफ दा चैप्टर कैश फ्लो स्केट्मेंट आज बेटा मैं आपको कोशन नुबर 24 से करवाऊंगी ठीके गोल की बुक का इसके अंदर कैश फ्लो फॉर्म इ अधिशन इन के आज फोली तो नुबर 25 नुबर 20 ऑफ द्रॉटी एप्र उट्री तरफिशन देरों इनकानी अधिशन नटर्टी थाजन तरफ दीजिए वीडियों के बारह लागत चैनल इसके वह बैड़ु आप्र प्रटी थाजन प्रटी थाजन प्रटी थाजन देरों तो इसका कैसे सोल करना वो मैं आपको बता रही हूं और इन्हों है का यूर रिक्वाइर टू कंप्यूट दा माउट प्लांडर मिशिनी परचेज कि इतने की परचेज की किया वो बता ली है सोल कितने की सेल हुई और डैक्टेशन की इतना लगा मशिनिया पर हो जो कि इस तरह से प्लाडर मेशिनी के जो आइटम का मारा रिजल लेगा इससे कैश नो हुआ है इंफ्लों हुआ या आफ्लों हुआ आफ्लों हुआ ये बताना है तो सबसे बने हम करिए कोशन नमर ट्वर्टीफोर आप सबसे पहले हम इसका बनाएं गे ißt- वर्की दोर लुखिये भरती दोर सबसे बने हमें क्या लेुआ रखा है एक कोश्पाइज की दे रखिये मेशीन की और मीश्पाइज है 12.8 दित क्यों है लिखिए कोश्पाइज इस इकोल टू को ट्राइल एक्टी थाओं जो मिशीन भी की है उसकी कोश्पाइस इतनी है लस्टाप्रिशेशन इसको जो अभी तक का डाप्रिशेशन लगा है वो दे रखा है फाइल थाटी थाओं पांच लाग तीस दार ठीक है बट्टा वह आप इसने से क्या तर देंगे माइनस कर देंगे यह राज जगा सैवल एक्टी थाओं ठीक है उसके बाब उसमें हमें यह नहीं पता कि वह कितने की भीखिये वह सेलिंग करें समय निकालना है तो माइनस कर देंगे लोग्स लोग्स कितने का हुआ है वह वह एवर टाट टूलाइक शिक्स्टी थाओं या जाने कि कितने में विक्षी होगी वह अब भी पाइलट कर सकते हैं लिखिये 490,000 की हमने मशीन जो है वो सेल की है तो आप लिख लिजिए सेलिंग फैल्स इदने की विखी है अब हम बनाएंगे प्लांड़ मशीन रेगा हूं ठीक है प्लांड़ मशीनी में हमें काम आएगा लुए यह जब हम बनाएंगे तो आप मैं बताती हूं उसको किस तरह से आपके शोगंदर लिखिए प्लांड़ मशीनरी अगाँ यह एक असट अकाउंट है ठीक है डैबिट सेट के आता है इंक्रीज आता है प्रेडिक्रीज आता है लिखिए परिकुलर्स अमाउंट और यह साइड क्राइट सब्सक्राइब लिखेंगे पर्टिकुलर्स अमांट अपने लिए आप लिखेंगे वर्टा इंक्रीज यह इंक्रीज यह इंक्रीज है यह इंक्रीज है सबसे पहले आपको प्लाटर मिशिनी के बैलनसिग दे रखेंगे लिखें टुवैलर्स गोडाउन टुवैलर्स गोडन 48 ले अब प्रेक चाहे लिख लिखेंगे बैलनस करेदाऊन इब स्क्राइब करेदाऊन इस सिफ्स्ती फाईलएब करती अब जो मशीन विखी है 6,40,000 निक्के अब जो मिशीन विखी है वो इतने में विखी होनी भी लिखते हैं बाइब अकाउंट दरके यह अब रोग नुवारा अभी आया था 4,90,000 और अब में क्या हुआ था लोस हुआ था बेचका और लिखेंगे बाइब स्टेट्मेंट पी एंडर क्योंकि लोस हुआ इसलिए अब लोस हुआ सेल भी नहीं सकते हैं यह आया था हमें कोशन में दिया भी हुआ है 2,60,000 ठीक है उसके अब उसके अपर कितना लगा था वो लिख देते हैं बाइब आपनी सेशन अकाउंट कितना अगर हमारा देशन 5,30 यह आपने यहां पर दिखना है क्योंगि नहीं नहीं दिया हुआ वह हम देशन अकाउंट बनाके निकाल देंगे अब डैबट शेट लिखेंगे तो बैंक अकाउंट यह बैलेंसिंग फिगर आएगी कि कितने ही हमने क्या कि अप्रादर मशीन सब्सक्राइब निकल के आएगी पहले हम ग्रेट शेट का क्या रहते हैं टोटल का दिखते हैं ग्रेट में सब्सक्राइब कर देंगे ठीक है कि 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 बताती हो में निकाना या कि 78 वर्टी नहां होगे कि 78 वर्टी खाओ और हम नेविटर देखे हैं मैं बस 48 वर्टी यह रहा जाएंगे कि 30 वर्टी खाओं थर्टी लैट वर्टी खाओं की हमने परचेश कर ली है प्लांटर मशिन ने तो यह आउट्फलोव क्या आश होगा ठीक है आप हमने क्या बनाना है अब हमने बनाना है अब क्या करेंगे बनाएए अब क्या करेंगे बनाएए ओपनी जो है रैडिट से शुरू होती है तो भी रैप्रिशन लगाने से हमारी जो एसट की वैज़िए क्या होती है तो प्रोविजन फॉर डैप्रिश्टिंग वी कॉमली दी एप्रिशिएशन जो है रिवर्स शुग होता है रैडिट में फीजाता है और दीट में लिए डिक्री अता है तो सब्से बनाल निख्येंगे बाइए बैलेंस फ्रटीन लेट फाइल थाउड़न और डैबिट साह लिखेंगे टू बैलेंस करेड़न यह लेट लेट फाइल थाउडन ठीक है अब आपका जो मशीन का डैप्रीशेशन लगा था तो यहां पर लिखी गेगे टू प्लांटन मशीन भी जो भी की है उसका डैप्रीशेशन आपका फाइल थाउड थाउड आप देख सकते रिवर्स जागा है वहां पर बाय में तक यहां पर टू में आएगा फिर यहां पर जो मारा टैप्रीश निकलेगा आपाए डैप्रीशेशन अकाउंट यह स्टेट्मन ओ पी एनल से हम क्या करेंगे चार्ज करेंगे डैप्र दिए अधिक का मुझा किल गाए डैप्रिश्या दनल से दिए फिर यह पर देख ट दैक्रीशेन पूम क्या आपको देख लेगा यह बाट बात नहीं है अब बता लूगा आज आए तो के आपने रहे करना है इसका टोटल है 27,000 यहां के लिग दीजेए 27,000 क्सेंटों इस मे यह ज़र्टी ले लेकर थर्टी फाइचाफ लेकर इसके अंतर हमें क्या थो फोर में पूचिया हुई कि या कि या वहारा आंसर ने पचे इस पाव हो मैंने आपको बता दिया आप बेलानस जो परचेश का में आपको बता है तो होता होता है प्लांड मिशनी के हैं इंफलो कैसे जो मैंने अभी आपको बताया था हो लग 90 थाउजन और अप्रीशिशन चार्ज दिरिंद आपका 30 थाउजन आ गया इसके अलावारों में सेक्ड पॉंट किया पूचा है हाओ इच अब आइटम तो प्लांड मिशनी बिल भी रिपॉर्ट प्लांड में वह नोब बुच्छे की किस तरह से मिसको शोग करेंगे वह मैं आपको बता रहती हूं अब क्याफ्भ लॉफ्रों को अप्रेटिंग अक्टिविटीज लिखिए क्याश्ट लोफ्रों ऑप्रेटिंग एटिविटीज फो फो दाइर एंड थाटी पास मार्ट 1-060 क्याश्ट लॉफ्रों चेक्षपलों चस्विट्व वर लोफ्रों क्याश्ट लॉफ्रों कन YOU can watch a ऑन मार्ट नवे यह एंडिर अडिपास्ट मार्श तूथाजन सिक्टी दोई आनेश के अंदर एक से लोग प्लाटडड मशीन दी एक पचेज़ों प्लाटडड मशीन दी और डिवल आस लिखिये पे लिखिया वहूं 아 दो क्या है इंसे पैले किखिये से लों से लोग फ्लांतल मशीन दी जो सेज़ों ऊखिया से इंफलो कैश होगा तो यह बिना पराइपिट कियい प्लांटर मशीनी का बेटा 4,90,000 और परचेज और प्लांटर मशीनी का है आउफ्लोग कैश्ट परचेज और प्लांट एंड मशीनरी यह आउफ्लोग है इसको प्रेकिक में लिखेंगे इसका अमार मैंने अभी आपको बताया था 30,30,000 यह माइनस में आजिगा तो अब आप क्या करोंगे 30,20,000 जो आउफ्लोग है उसमें से आप 4,90,000 माइनस कर रोगे तो आपका आंसर क्या आएगा 25,30,000 एक बाम मैं फिर्स चेप कर लेकिए हूँ यह में बता 25,30,000 आए यह आउफ्लोग है तो लिखें नेट कैश यूज इन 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 वेस्टिंग अप्रेश की तरफौ में आपको अपनी बेलेंस बहे है और थे रेंस बैलेंस है और पेटर्स वुट्विल है हमारी जो प्लांटर मशिंद्री तो नहीं आएगा यह यह जापिशन चार्ज दे रखा वह गोगा याप्री सेशन एक मशीन जिसकी वेन्यो बॉल्लेव 40,000 माँ वाइनोस हो चुका है वो हमें पता नहीं कि कितना है, वो एक लाग पचाश जार में भीक गई, दस जार का हमें फैदा हो गया, अब मशीन एकांड में इसको शोग करेंगे पेटेंट सेंदिग बुक बैलेव 60,000 वा सोल फोर 45,000 जो पेटेंट थे जिसकी वैल्यू 60,000 थी और वो 45,000 में भीक गई है यानि की 15,000 वामें लोग सोक्या तो इसको किस तरह से शोका ना मैं आपको बता रही हूं हमें तीन अकॉंड बनाने बढ़ेगे एक तो होगा प्ला मैं प्लांड किसाया है एक आपको डाइबट से राइबट में कया लिखेंगे और पीरड़ दीश और तूलीके वह इता यह शाता wrapping साट यहupaली मिंटो हुआ पर प्लाद होगा रराорм, सबसूमां लिख्न आपको नि होगा लिख हरको तो का dat is the A-flex to balance brought down A-flex थीक है फिर बाइबैलन्स केरी डाउन 760 अब आप क्या करेंगे जो हमारी मशीन भी कगई है वो प्रेडिक शाय लिखेंगे वाइबैंक अकाउंट रेकिन में आपके मज़ी लिख सकते हैं से वह कितने की भी की है वालाइक 50,000 की आप जो बुक वैली बुक वैली में स्टेश माइनस करने के बाद उसकी वैली वाले 40,000 है वाले 50,000 है तो दस जाल का फाइदा हो गया तू स्टेट्मेंट ओ पॉफिटल लोस पॉफिटल लोस पॉफिटल लोस जो दस जाल का फाइदा वही आ गया अब हमें यह नहीं पता कि डैप्रिशेशन की इतना ज़दा कोई ब् प्रोब्लम नहीं है हम बैप्रिशेशन की सतना से लगाना है वह अभी आपको रिगाल के बताती है इसके उपर ठीक है अम आपको इसी के नीची ही प्रोवीजर फोर डैप्रिशेशन जिसको आपको अब अबनेटेशन दगाओं कहते हैं वह बनांकी सिखा देती हूं फिर लिखना है तो लिखिये ज़रा अकॉमुलेटेड डैप्रिशेशन रखाऊं पर्टिकुलर जमाऊं पर्टिकुलर जमाऊं यह रिवार्स होता है प्लाट्र मेशिनी से यहां पर डैपेटिक पीजिए यह साइड क्रेडिट है बर्टिकुलर्स अमाउंट क्रेडिक साइड से शुरुआ आप करेंगे बाइबैलनस गोडाउं बाइबैलनस गोडाउं बाइबैलनस गीवन है हमारा हाग अवर्डियर डिट का टूल है सेवल टी काओं और गर्डिक साइड लिख दिया डैवंड में लिखेंगे टू बैलनस के लिखेंगे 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 जोने चार्ज किया है कि अगरिवारा में लिखेंगे है डैड गर्चाइड पर किसे लिखेंगे अगर्ट में लिखेंगे लिखेंगें टूर्ट क्राइए अबिसको प्लस कर दीजिए इसका टोटल अगया फीना कि दूरी नहीं हो और कॉमलेटी डप्रिशन अपाउंट बनाना हो तो मैं ऐसे लिगना है यह आगया एक्टी थाउजन प्लस इंच अवरटी फील है तुप्ती थाउजन कल्डाइबर के वारा फील ही होना चाहिए यानि कि जो मारा बैलन्स हो आया यह उस मशीन पर लगा होगा जो मशीन भीक गई है तो लिखिए टू राण एड मशीन देपाउंट ठीक है बड़ता यह इधर चाहिए रिवर्स में 35,000 दुबारा सुनों यह वह मशीन का अड़ापेशन है जो भीगी हाँ मैं कैसे करता चला है इस का टॉन और किया 350 प्रीला हम लिखेंगे जो कि उस पर लगा होगा जो प्लाड भीक गया है और इसका टॉडर करते हैं यह आगए 9,000 हम यह आपने लिख लेते हैं 9,000 एक बार मैं फिर भी टॉडर करके देख लेक्ती हूं ठीक है यह प्रिटर नाइने 45,000 इसमें से 85,000 करेंगे तो यह आजएगा 130,000 यह क्या है यह परचेज है हमारी जो एससेट उसकी परचेज निकल के आई दुबार समझा की यह ओपनिंग बैलेंस है और यह मारा प्रोजिंग बैलेंस है हमारी जो मशीनरी है वह बैंक करके लिखी है जो भी एक लार पचार जार की वह एक लार चारीज आर की तो अधार हो गया दसे जार का ओंगी हमें आपे यह मांट हमें पता नहीं है हमने लिखी है अब अब अबने के अब आपनी मेलस्टर हमने इधर निका 2,7000 लोजी हमने निका 3,500 और जो निका 3,500 और जो निका 4,000 तो अब हम इसमें से यह माइनस करते हैं 8,000 तो वाले 35,000 की परचेज आगी जो यह परचेज है यह आपको यहां पर लिखे बता रही है माइनस में आएगी फिकर जो सेल हमारी वह वाले 50,000 और बिगा रैकिन के आएगी अब उसके अलावा में आपको बताऊंगी की पेंट पेंट्स अकाउंड ही क्यों बनाना पड़ रहा हमें क्योंकि हमारी पेंट्न कुछ सेल हुई है ठीक है बनाई लिए पेंट्स अकाउंड लिखे आगी पेंट्स अकाउंड सबसे पहले तो बैलन्स बोर डाउंड इसमें ओपनी में लिखे निए ठीक है पेंट्न के डैप्रीशिशन नहीं लगता वेटर जो रिपेंट्स होते हैं डैप्रीशिशन यह लगता ओपनी बैलन्स दिया हुआ है दिखेंगा देधिए 2,000,000 लिखेंगे 3,000,000 तू बैलन्स दोर डाउं और वाइन बैलन्स इसका रोजिग वैलन्स दिना हुआ ह्में तू लेक पैन थाउजन ठीक है बेटा अब हमें यह लिखा हुआ कोशन में पेटर्ट इसकी बुख वैली 60 थाउजन हो 45 में बित गई बैंक करके 45 थाउजन और मुंकित कम पर भी की है तो लोज हुआ बाई स्टेट्मेंट और पी एनल स्टेट्मेंट और पी एनल यह जोँ प्रोफिटलों से में ट्रांस्पर करेंगे यह वारा लोज है कि वह साथ जार वाला पंतालीस जार देविकार तो पंदरा जार थामारा क्या हो गया लोज हो गया अब आप देखो डैबिट का अभी जागा है थी लाग कुंटी थाउजन यह ड़ागी और क् यह क्या है रिटन ओफ हो है मारा स्टेट बड़ पी एनल यह लोज है उंदरा जार रखा यह जो बैनस हमारा थी लाट पंदी हाजन में से पाइनस करके आएगा ना वह आएगा देखो यह 210 प्लस 60 270 तो 50 थाजन जो भाई स्टेट बड़ पी एनल आएगा यह पेटेट पाला है यह रिटन ओफ होगा यह भी एड़ होगा अपरेटिंग एक्तिविटी में वह हम हमें अभी अभी अप्रेटिंग अक्तिविटी बनाने को नहीं का हुआ तो हम जो है यह अभी नहीं रूज करेंगे सिरफ हम ने इसको अकान में लिख दिया अब हम बनाएंगे ओपरेटिंग एक्तिविटीज फोर दा इयर एंडिट बैश तुग्यामें कोर्शन में इयर नहीं दे रखा ओर दा इयर एंडिट बैश अब पहले लिखिया आप पर्टिकुलर्स पिरमाउंड आपको क्या दे रखा बैटा अभी मैंने बताया भी था मैं साइब कर लिखा भी हुआ है से लोग मशिनरी वाले 50,000 यह क्या है इंफ्लो ओफ कैश है तो दिखिये से लोग प्लांटेड मशिनरी प्लांटेड मशिनरी वाले 50,000 यह इंफ्लो ओफ कैश है तो विदा ब्रक्रिक क्या रहेगा फिर हमने से ल की है पेटेंट्स ही लिखे से लोग पेटेंट्स 45,000 उसके बाद पर्चेज हुआ है हमारी प्लांटेड मशिनरी वह आउफ्लो ओफ कैश है पर्चेज ओफ लांड एड मशीनरी इसका अमोंट आया है वाले 35,000 ये ब्रैकेट में है वाले 95,000 में से वाले 35,000 माइनस को तो 60,000 बच जाते हैं ये पोस्तिव है तो मारा अंसर आज़ा है नेट कैश फ्लो फ्रोम इन्वेस्टिंग एप्टिविटीज ठीक है बटा आप चलते हैं पोस्तिव नूंबर 26 एड ज्यान से सुनिए डीकेट लिंप्टिट परवाइड शीम दा फॉलिंग इन्वेस्टिंग नोन का इंवेस्टिप्र लास्टियर की देखे वाले इस यर की लाज़ इट को फॉर्टी थाज़न दे रखी है ड्यूरिंग एड़ कमणी सोल एटी परसेंट ऑफ इस ओरीजिनल इन्वेस्टिमेंट और इजनल की इतनी हवाले पैसा कहा से आठाा सेव इनमेस्ट में जा रहा है यह जैनिनी कहां हो रहा है करचे जो एएठाइस का है इन्वेस्टमेंट से म्मेक्ट्रण मंना पढ़ेगा पे Hm को को बचन चुज़्ड़न था कि को पूЛबलम ना काए ठीक है भिकिए सेमाने पीटिसञ्त कि कि कोस प्राइज ऑफ इन्वेस्पेंट कोस प्राइज ऑफ इन्वेस्पेंट जो इन्वेस्पेंट विखी है उसका कोस प्राइज बता रही हूं वह इन्वेस्पेंट ओरिजिनली शुरू में कितने कि वालाट पर्टी थी यह सारी नहीं विखी इसकी 80% विखी है 80% की वेल् प्रॉफिट कितना है 96,000 का 20% तो प्रॉफिट आगया यह आया 19200 यानिकी कि इतने में इसको बेचा होगा 115200 में यागे सेलिंग प्राइस इसको समझ लिया आपने अब आप क्या करोगे रोर के लुब करम माने क्या है 169 से OC 나는ic you know from कि इबाँ कि से इस पता जब्चाम है इि उफेट बिबीश्यां में नहीं लगता value decrease हो सकती है और इस पर depreciation हम नहीं लगाते है तो लिखे rabbit side particulars ये side increase side है particulars amount ठीक है? और ये वाली side decrease वाली side होती है particulars amount debit side to balance brought down आजेगा लिखिए two balance brought down इसका opening balance है जो पिछले साब का जोजी है इस साब का opening होगा वाल लेफ 40,000 तो credit side by balance carry down 40,000 अब कितने की भी की है मैंने आपको बता दिया था वाल बैंत तो तोड कर दीजिए वाल लेफ 15,200 ठीक है? अब जो हमें profit हुआ है profit से हम entry करते है न bank account debit to normal investment to statement of P&L तो यह two statement of P&L यहाँ आएगा two statement of P&L वो मैं आपको बता चाथी हूँ 19,200 फिर तो bank account करके आएगा यह आएगा purchase purchase कितने की की है हमने investment वो आजाएगा ठीक है? अब आप क्या परका लेएगा? अब आप total करेगे फिर अब balance निकालेगे इतना आएगा लिखिए 155 155 200 फिक है? अब आप purchase निकालेगे कितनी आएगी? इसका total आया 139 200 155 200 से पाइनस कर दो तो 16,000 की purchase आजाएगी अब हमें इनने अक्तिविटी नहीं बूची और रेटिंग एक्तिविटी नहीं बूची ये बूच्चा है sources क्या है? तो अब रिके sources source वो अतर जहां से पैसे आ रहे है sources का mode क्या है? ये है 115200 ये inflow cash है और यूजिज बन अब जहाँ पैसा यूज हुआ है वो 16,000 है क्योंकि नोर्टन इन्वेस्पेंट को क्या किया गया है? पर्चेस किया गया है ठीक है बेटा? अब बेटा 26 का B question समझेंगे पहले एक्स लिम्टिट परवाइड यूदा फोलिंग इन्फोर्मेशन नोर्टन इन्वेस्पेंट दें गया है 50000 प्रिवेस यार की पर करण्ट इयर की पहल्ण अक्रांट बना लेंगे 46 का B लिकिये नोर्टन इन्वेस्पेंट नोर्टन इन्वेस्पेंट जब हो मारी क्या है? अससाथ है एसेट की डावीट इंगी जोती है और प्रेट डिप्रीज होती है तो गनाएं जरा पर्टिकुलर्स अमाउंड फिक है यह साइड है और इधर वाली साइड क्रेट चाहिए पर्टिकुलर्स अमाउंड इस कोश्चन में हमें परचेज दी हुई है अगर हम इंवेश्मेंट परचेज करते हैं तो एंटी ओपी नों कर्ड इंवेश्मेंट वेल्ट रगावर यह चीज़ दी हुई है तो सबस पास नों कर्ड इंवेश्मेंट कर क्या बैलस दे रखा है वो लिखते हैं पर ले लिखिए तो बैलस ब्रॉट दाउन इसकी वेल्वी दे रखी बटाए हमें तुप्टी हां होजे आगे क्लोजिंग बैलस दे रखा है बाइ बैलस क्यारी डाउन शिक्सी दाउन जो पिछले साल का क्लोजिंग का इस साल का बिगिनिंग एसले मैं आप लेखा आप हमें पर्चेस किया जो इंवेश्मेंट को उसकी वेल्वी दियू हुई है तो बैंक करके लिखिए बैके में लिखो पर्चेस है कि उसके बाद पर्चेस की रहते दी हुई है इसका बाउंटर बेटा 25 होगे आप कितने की विखिये हो हमें पता रही है हम बैंक का और निकाल लेंगे और बाई स्टेटमेंट पी एनल क्योंकि हमें पता जाना है कि लोग्स कि 5,000 60,000 जो है दिया हुआ है तो डिफरेंस कितना बच गया 15,000 हमें इन दोन में 15,000 टोडर करना है पर लिखना कितना हो देखना है 20% तो लोग्स हो गया इसका पॉच्छा है कि सोर्सीज गया है सोर्सीज ऑफ कैश सोर्सीज है हमारे बारा जा जहां से कैसा आया अगर यूजिस पुच्छा जा तो मैं 25,000 बोलती पर इसमें हमें क्या कहा गया है इसके जिए सोर्सीज भूचाता हूं देख लिख दिया तो बटर ठीक है आज इसके अंदर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कर आई है और इसके अंदर हमें कोश्चन में 24, 25, 26 किया 26 के बटा दो पार्ट से ठीक है बटा सो सुटेंड आई होब यू अनशू तर टोपिक वैरल से टून विद मी इन नेक्स वीडियो थैंक्स फॉर मॉच्छें